Hi friends, I am Madhu. So how are you? I hope you all are doing very well. So friends, आज इस वीडियो में हम error correction के बारे में डिस्कस करेंगे। सो error correction हमारी english grammar का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि error correction कैसे करते हैं, कैसे एक सेंटेंस में किसी भी error को हम करेक्ट कर सकते हैं। ओके, सो इस वीडियो में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस करेंगे। तो ये वीडियो देखने के बाद आपको error correction का पूरा टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा। So watch the video till the end. So now let's start the topic. तो सबसे पहले बात करते हैं कि error correction होती क्या है। So error correction is a process by which we have to identify the error mistake in a sentence and convert it into a grammatically correct sentence. तो error correction क्या है? ये एक प्रोसेस है जिसमें हम सेंटेंस में कोई error या फिर मिस्टेक फाइंड आउट करते हैं और फिर उस मिस्टेक को हम करेक्ट कर देते हैं ताकि जो हमारा सेंटेंस है वो ग्रामेटिकली करेक्ट हो जाए। ठीक है, सो यही यहाँ पर इसकी डेफिनेशन में लिखा हुआ है कि हमें उस error को ठीक करके एक ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस बनाना होता है। ओके, अब इन करेक्ट, इन एरर्स को हम करेक्ट करेंगे कैसे? How to correct these errors? So to spot the errors and correct them, it's necessary that we have a strong understanding of important grammatical concepts. अब इन एरर्स को ठीक करने के लिए, इन मिस्टेक्स को ठीक करने के लिए आपके जो ग्रामर के टॉपिक्स हैं, जो ग्रामर के कंसेप्ट्स हैं, वो आपके अच्छे से क्लियर होने चाहिए। जैसे tenses, modals, reported speech, subject verb concord, articles, determiners, ये कुछ, ये कुछ ऐसे ग्रामर के कंसेप्ट हैं जो आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर होने चाहिए, तभी आप एक सेंटेंस में मिस्टेक को फाइंड आउट कर पाओगे और उसे करेक्ट कर पाओगे। Okay, so before doing error correction, your, uh, concepts of grammar should be clear so that you can identify the mistake and correct it. ठीक है, सो आई होप आपके जो ये बेसिक के, ये जो बेसिक english grammar के जो कंसेप्ट्स हैं, आई होप आपके ये क्लियर हैं। अगर आप किसी कंसेप्ट में कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो मैंने english grammar के सभी कंसेप्ट्स के वीडियोस बनाए हुए हैं। You can watch my videos and you can clear them. After clearing the concepts then you can do error correction. So अब स्टार्ट करते हैं। सो सीधा हम क्वेश्चंस से ही स्टार्ट करेंगे बिकॉज क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके ही हमें ये समझ आएगा कि कैसे हम error को ठीक करते हैं। So the first question is the following paragraph has not been edited. There is one error in each line. Write the error and the correction against the current correct blank number. तो ये सेंटेंस है, ठीक है, ये हमें सेंटेंस गिवन है। अब हर एक सेंटेंस में एक मिस्टेक है, ये हमें क्वेश्चन में बता दिया कि हर एक सेंटेंस में एक मिस्टेक है। तो इस पहले वाले ब्लैंक में हमें लिखना है कि कौन सा गलत वर्ड है, मतलब क्या मिस्टेक है, और ये दूसरे वाले ब्लैंक में हमें उसका करेक्ट आंसर लिखना है, मतलब उसको करेक्ट करके लिखना है। ओके, क्लियर हो गया। ओके, सो हमें सेंटेंस पढ़ना है, मिस्टेक फाइंड आउट करनी है, उसे यहाँ पर लिखना है और फिर उसको करेक्ट करके यहाँ पर लिखना है। ठीक है, so now let's read the sentences. So The earth is one of the eight planet that go around the sun, full stop in ancient. तो अब ये इतना सेंटेंस है हमारा। अब इस सेंटेंस में, ये जो पूरा सेंटेंस है, इसमें एक मिस्टेक है जो हमें फाइंड आउट करनी है। तो देखो, earth is one of the eight planet, तो earth is one of the eight planet, यहाँ पर पहले वर्ड में ही गलती है। पहले वर्ड में कैसे गलती है? क्योंकि यहाँ पर प्लैनेट नहीं प्लैनेट्स आना चाहिए। क्यों प्लैनेट्स आना चाहिए? क्योंकि एट प्लैनेट्स तो प्लूरल हो गया ना, एट प्लैनेट्स में से एक प्लैनेट है अर्थ, है ना। एट प्लैनेट्स है हमारी सोलर सिस्टम में, उसमें से एक है अर्थ, तो एट प्लैनेट्स तो प्लूरल हो गया, तो यहाँ पर प्लैनेट्स आना चाहिए था, एस लगना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर सिर्फ प्लैनेट लिखा हुआ है। तो यही एरर है, यही प्रॉब्लम है, यही मिस्टेक है। तो यहाँ पर गलत, गलत वर्ड है प्लैनेट, यहाँ पर गलत वर्ड है प्लैनेट, और इसको सही करके हम कैसे लिखेंगे, इसका सही मतलब इसका करेक्ट इसको हम लिखेंगे प्लैनेट्स, ये प्लूरल फॉर्म में हो जाएगा, बिकॉज और किसी भी वर्ड में कोई गलती नहीं है। Earth is one of the eight planets that go around the sun in ancient, और कोई तो यहाँ पर मिस्टेक है ही नहीं, सिर्फ इस प्लैनेट में ही गलती थी। यहाँ पर ये प्लूरल में आना चाहिए था क्योंकि एट क्या है, प्लूरल है, ज़्यादा है, it is more than one, so यहाँ पर एस आना चाहिए था। तो ये हमने यहाँ पर first fill in the blank में लिख दिया, गलत वर्ड लिखा और फिर उसको सही करके लिख दिया। आई होप आपको समझ आ गया कैसे करते हैं। अब अगला सेंटेंस पढ़ते हैं। In ancient times the people who study the stars. तो अब बिल्कुल सेंटेंस को ध्यान से समझो, टेंस भी आपको देखना है, आपको सिंगुलर प्लूरल भी देखना होगा, आपको देखना होगा कि वो सही वर्ड है या नहीं है, या उसकी जगह और कुछ आना चाहिए, प्रेपोजिशन, सब कुछ आपको यहाँ पर सारे कंसेप्ट्स जब क्लियर होंगे तभी आप एरर को फाइंड आउट कर पाओगे। ऐसे अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर हैं, क्लियर नहीं हैं, वीक हैं, तब आप errorcorrection में प्रॉब्लम फेस करोगे। ओके, तो ये सेंटेंस है in ancient times the people who study. तो यहाँ स्टडी क्यों आया है, यहाँ पर स्टडीड आना चाहिए। स्टडीड क्यों आना चाहिए? क्योंकि यहाँ पर हम पास्ट की बात कर रहे हैं। देखो यहाँ पर लिखा नहीं है इन एंशिएंट टाइम्स, तो एंशिएंट टाइम्स तो पास्ट हो गया, तो पास्ट में क्या पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगती है, तो यहाँ पर स्टडी क्यों लिखा है, यहाँ पर तो स्टडीड आना चाहिए था ना, बिकॉज हम पास्ट की बात कर रहे हैं। एंशिएंट टाइम्स में लोग स्टडी करते थे स्टार्स को, करते थे, तो यहाँ स्टडी नहीं स्टडीड आना चाहिए था, पास्ट फॉर्म आनी चाहिए थी इसकी। तो गलत वर्ड क्या है, एरर क्या है, स्टडी। इसको सही क्या, इसका सही क्या होगा, the past form which is studied, studied, ठीक है, ये इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो ऐसे आपको एक एक वर्ड को ध्यान से देखना है और मिस्टेक को फाइंड आउट करना है। ठीक है, हमने ध्यान से सेंटेंस को पढ़ा, in ancient times comma the people who study नहीं स्टडीड आना था, जो स्टडी करा करते थे स्टार्स को। ठीक है, तो मिस्टेक थी स्टडी और इसको करेक्ट करके हमने लिख दिया स्टडीड। अब अगला sentence, people who study the stars noticed that while certain heaven bodies, हेवन बॉडीज कुछ होता है, हेवन बॉडीज कुछ नहीं होता, हेवनली बॉडीज होता है, है ना। आपने सुना होगा that a, a star is a heavenly body, uh, uh, the planets are the heavenly body, that heavenly body जो स्पेस में होती है उनको हम क्या बोलते हैं, हेवनली बॉडी बोलते हैं। हेवन बॉडीज कुछ नहीं होता है, है ना, हेवन बॉडीज तो कुछ नहीं होता, कहीं आपने सुना है हेवन बॉडीज, हेवनली बॉडीज बोला जाता है। सो दैट्स वाई यहाँ पर एरर है हेवन, हेवन की जगह क्या आना था, हेवन की जगह आना था हेवनली, ठीक है। सो ये यहाँ पर एरर है, बाकी सारा कुछ सही है। The stars noticed that while certain heaven bodies, heavenly bodies आना था, ठीक है। अगला सेंटेंस रीड करते हैं, heaven bodies seemed fixed in a sky, others seem to move around. तो यहाँ पर देखो सेंटेंस पढ़ के ही हमें थोड़ा अजीब लगने लग जाता है, मिस्टेक का पता चल जाता है अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे तो। Certain heaven bodies seemed fixed in a sky, a sky कुछ होता है हमेशा स्काई, सन, मून, इनके साथ कभी भी अ नहीं लगता, इनके साथ हमेशा डेफिनाइट आर्टिकल लगता है विच इज द। तो यहाँ पर स्काई के साथ हमेशा द लगता है। Seemed fixed in the sky, sky तो एक ही है, वो एक यूनिक चीज़ है, बहुत सारे स्काई नहीं है, सिर्फ एक ही स्काई है और वो एक यूनिक चीज़ है। जैसे सन, मून, अर्थ, स्काई, ये सारी यूनिक चीज़ें हैं, they are one of a kind. तो ये आर्टिकल्स वाले चैप्टर में, अ, दिया हुआ है, ये डिस्कस किया था दैट, दैट, अ, जो भी वन ऑफ अ काइंड चीज़ें होती हैं, जो यूनिक चीज़ें होती हैं, जैसे सन, मून, अर्थ, स्काई, इनके साथ हम डेफिनाइट आर्टिकल का यूज करते हैं विच इज द। इसलिए यहाँ पर स्काई के साथ अ नहीं आएगा, द आएगा। तो यहाँ पर क्या एरर है, here should not be a, it should be the. तो ये मिस्टेक है यहाँ पर अ, और इसकी जगह आना चाहिए था the, definite article. Seemed fixed in the sky, the sky होता है, अ स्काई नहीं होता। Heaven bodies seemed fixed in the sky, other seem to move around. Okay, so ऐसे आपको एरर्स फाइंड आउट करने हैं। स्टार्टिंग में अगर आप, आपको थोड़ा सा ट्रिकी लगेगा मिस्टेक को फाइंड आउट करना, लेकिन जैसे जैसे आपके क्वेश्चंस को आप सॉल्व करोगे तो वैसे आपको आइडिया आता जाएगा कि क्या मिस्टेक हो सकती है टेंस की या सिंगुलर प्लूरल की, जो भी मिस्टेक है वो आप फाइंड आउट कर लोगे। ठीक है, कंसेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। मेन तो यहाँ पर लो रोल ग्रामर के कंसेप्ट्स का है। ओके, सो ये पहला क्वेश्चन था, हमने जो एरर्स हैं उनको फाइंड आउट किया और फिर उनको करेक्ट करके लिख दिया। Okay, let's move on towards the next question. So the next question is, the following passage has not been edited. There is one error in each line. Write the incorrect word and correct against the each line of the passage. तो सेम वही है, बस हमने क्वेश्चन चेंज कर दिया है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। सेम हमें एरर फाइंड आउट करना है और उनके सामने करेक्ट लिखना है। So let's read the sentence. Marie Curie make history in 1903.
तो सेंटेंस का हमें आइडिया हो गया है किसकी बात हो रही है, मैरी क्यूरी की बात हो रही है। She was the first woman to win a Nobel Prize in physics. Okay, so यहाँ पर मैरी क्यूरी की बात हो रही है। सो मैरी क्यूरी ने क्या किया, उन्होंने हिस्ट्री बनाई 1903 में। तो देखो पहले सेंटेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या गलत है, यहाँ पर क्या एरर है, इट इज मेक। यहाँ पर मेक नहीं आना चाहिए। मेक क्यों नहीं आना चाहिए? क्योंकि यहाँ पर हम पास्ट की बात कर रहे हैं। मैरी क्यूरी ने हिस्ट्री बनाई 1903 में, तो 1903 तो पास्ट हो गया ना, और मेक क्या है, it is the present form of the verb. तो यहाँ पर प्रेजेंट नहीं पास्ट की बात हो रही है, इसलिए यहाँ पर मेक की जगह क्या आना चाहिए, मेड आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हम पास्ट की बात कर रहे हैं। सो मिस्टेक इज मेक, और सही क्या होगा, मेड। उन्होंने हिस्ट्री बनाई 1903 में, इसलिए पास्ट की बात हो रही है, तो पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब हम यूज करेंगे। तो मेक का पास्ट फॉर्म होता है made. Marie Curie made history in 1903, ठीक है। So like this you will find out the errors. पहला सेंटेंस हो गया। अब आगे, make history in 1903 when she became a first woman. So यहाँ पर जब हम सेंटेंस पढ़ते हैं हमें तुरंत मिस्टेक का पता चल जाता है। देखो जैसे Marie Curie make history in 1903 when she became a, यहाँ पर अ क्यों आया है, यहाँ पर द आना चाहिए। द क्यों आना चाहिए? क्योंकि यहाँ पर हम किसी पर्टिकुलर पर्सन की बात कर रहे हैं, वो पहली महिला बनी जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता फिजिक्स में। So she was the first woman, the first woman. यहाँ पर हम एक पर्टिकुलर पर्सन की बात करें, एक पर्टिकुलर ऑनर की बात कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर डेफिनाइट आर्टिकल का यूज होना चाहिए विच इज द. तो यहाँ पर अ की जगह क्या आएगा, द आएगा, ठीक है, because she was the first woman. वो she was a first woman, ये कोई, अ, बहुत सारी चीजें नहीं थी, वो पहली ऐसी महिला थी जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता फिजिक्स में। सो यहाँ पर डेफिनाइट आर्टिकल का यूज होना चाहिए which is the. So this was the error. अब आगे पढ़ते हैं, she became a first, uh, she became the आएगा यहाँ पर, she became the first woman on receive the Nobel Prize in physics. अब ऑन क्यों आएगा? She became the first woman to receive, वो ऐसी पहली महिला बनी जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता। तो यहाँ पर ऑन नहीं टू आएगा। She was the first woman to receive the Nobel Prize, वो पहली महिला बनी नहीं जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता। सो यहाँ पर ऑन की जगह टू आना चाहिए, okay, because she has won the Nobel Prize. So on की जगह टू आना चाहिए। यहाँ पर ये प्रेपोजिशन का एरर था। सो ऑन की जगह क्या आएगा, टू आएगा। She was the first woman to receive the Nobel Prize, okay, in physics. She won that prestigious honour. तो अब ये अगला सेंटेंस है, ठीक है, ये, ये सेंटेंस हो गया हमारा। अब इससे अगला सेंटेंस है she, uh, receive the Nobel Prize in physics.
Full stop she won that. तो अब यहाँ पर दैट क्यों आया है? She won that prestigious honour, यहाँ पर दैट नहीं आना चाहिए। दैट क्यों नहीं आना चाहिए? यहाँ पर द आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ऑनर के आगे प्रेस्टीजियस लिखा है। प्रेस्टीजियस क्या है? ये एक एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव को हाईलाइट करने के लिए हम डेफिनाइट आर्टिकल का यूज करते हैं विच इज द। तो ये द प्रेस्टीजियस ऑनर के साथ लग रहा है, द, ये जो द है ये प्रेस्टीजियस ऑनर के साथ लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दैट की जगह क्या आएगा? यहाँ पर दैट की जगह द आएगा, because we are putting it in front of the adjective of the noun, ठीक है। She was, she won the prestigious honour, उन्होंने वो प्रेस्टीजियस ऑनर जीता अलॉन्ग साइड हर हस्बैंड। ये आगे रीड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इस सेंटेंस में मिस्टेक क्या है? दैट की जगह द आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हम एडजेक्टिव को हाईलाइट कर रहे हैं। प्रेस्टीजियस ऑनर, प्रेस्टीजियस एडजेक्टिव है, इसको हाईलाइट करने के लिए हम डेफिनाइट आर्टिकल का यूज करते हैं which is the. So that की जगह क्या आएगा? द आएगा, ठीक है। ये सेंटेंस हो गया। आगे, she won that prestigious honour alongside his husband. Marie Curie क्या थी? मैरी क्यूरी एक फीमेल थी, she was a woman. तो यहाँ पर हिज की जगह क्या आना चाहिए? हर आना चाहिए। इतना तो हमें क्लियर ही है कि उन्होंने वो प्रेस्टीजियस ऑनर जीता उनके हस्बैंड के साथ। So Marie Curie was a woman, तो यहाँ पर हिज की जगह क्या आना चाहिए? हर आना चाहिए। तो बहुत ही सिंपल है, तो कॉमन सेंस की बात है कि मैरी क्यूरी एक वुमन थी, तो वुमन थी, तो यहाँ पर हिज नहीं आना चाहिए, हर आना चाहिए। उन्होंने नोबेल प्राइज जीता उनके हस्बैंड के साथ। So that's why it should be alongside her husband. So alongside his की जगह आ जाएगा हर, ठीक है, her husband and Henry for their work on radioactivity. तो यहाँ यहीं तक था, ठीक है। तो ऐसे हमने ये एरर्स को फाइंड आउट करा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये छोटे-छोटे ग्रामर के कंसेप्ट्स हैं, अगर ये आपके अच्छे से क्लियर हैं तो आप एरर्स को फाइंड आउट कर पाओगे, otherwise you will face a very big problem. Okay, so ये सेकेंड क्वेश्चन था, आप इसको नोट कर सकते हो if you want. Let's move on towards the next question. So the next question is, वही सेम हेडिंग तो वही है, the following passage has not been edited, there is a mistake in each sentence, we have to correct it and write the correct word in front of the sentence. ठीक है, अब हाफ इंटू एट मतलब फोर मार्क्स, मतलब ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये हाफ हाफ मार्क्स के हैं, तो ये टोटल एट हैं, तो हाफ इंटू एट ये टोटल कितना हो गया, चार मार्क्स का क्वेश्चन हो गया। ठीक है, let's read it. Once there was the guru communicating dash dash. तो अब देखो इसमें क्या, इस सेंटेंस में क्या एरर है, once there was the guru, तो पहले कभी, वंस मतलब बहुत साल पहले या पहले कभी एक गुरु था, ठीक है। We are talking about, we are not talking about a particular guru, कोई एक गुरु था, so we are not sure about that guru, है ना, हम श्योर नहीं कि कोई सा पर्टिकुलर एक गुरु था। तो यहाँ पर द की जगह क्या आना चाहिए, यहाँ पर द की जगह अ आना चाहिए कि कोई एक गुरु था पहले, वो कम्युनिकेट कर रहा था, है ना। थोड़ा कंटेक्स्ट समझने की कोशिश करो सेंटेंस की कि वो सेंटेंस बोलना क्या चाहता है, ठीक है। Then you will understand that where is the mistake. So once there was a guru, बहुत पहले एक गुरु था, है ना, like this you can translate in Hindi also and then you can understand, ठीक है। हिंदी में ट्रांसलेट करके भी आप समझ सकते हो। Once there was a guru, तो यहाँ पर मिस्टेक क्या है, द की जगह अ आना चाहिए, द की जगह क्या आना चाहिए, अ आना चाहिए, कोई एक गुरु था।
ठीक है, वी आर नॉट टॉकिंग, हम एक पर्टिकुलर गुरु के बारे में बात नहीं कर रही, कोई भी एक गुरु था, ठीक है, we are not sure now. So यहाँ पर द की जगह क्या आना चाहिए, अ आना चाहिए। Once there was a guru communicating wisdom to people that came his darshan. So वो क्या, तो यहाँ पर सेंटेंस का मीनिंग क्या है कि वो गुरु क्या कर रहा था, विजडम कम्युनिकेट कर रहा था उन लोगों को जो उसके पास दर्शन करने के लिए आए थे। So guru communicating wisdom to people that came his darshan. तो यहाँ पर ये दैट मिस्टेक है, दैट यहाँ पर एरर कैसे है, देखो जो पीपल उसके पास दर्शन करने आए थे, जो लोग उसके पास दर्शन करने आए थे, so we are not sure about who the people are. तो यहाँ पर दैट की जगह क्या आना चाहिए, यहाँ पर दैट की जगह हु आना चाहिए। Once there was a guru communicating wisdom to people who came for his darshan, है ना, जो लोग, जो लोग उसके पास दर्शन करने के लिए आए थे, so the people who came for his darshan, है ना, यहाँ पर हम श्योर नहीं है कि वो कौन है, तो यहाँ पर दैट नहीं आना चाहिए, यहाँ पर क्या आना चाहिए, हु आना चाहिए। So in place of that it there should be who, ठीक है, it should be who. So once there was a guru communicating wisdom to people who came for, यहाँ पर फॉर मिसिंग है, ठीक है, ये टाइप नहीं हुआ यहाँ पर, ठीक है, इसका ध्यान रखना। So once there was a guru communicating wisdom to people who came for his darshan, ठीक है, कंटेक्स्ट समझ रहे हो, जो सेंटेंस है उसकी सिचुएशन को समझो, ठीक है, ये दूसरा सेंटेंस हो गया। देन आगे that came for his, who came for his darshan with flowers और फ्रूट्स, जो लोग उसके पास दर्शन करने के लिए आए थे फ्लावर्स या फ्रूट्स के साथ। और का मतलब क्या होता है, और का मतलब होता है या, या फिर तो ये या ये, है ना। सो, यहाँ पर और ही मिस्टेक है। और मिस्टेक कैसे है, देखो जो लोग दर्शन करने जाते हैं वो फ्लावर्स भी लेके जाते हैं और फ्रूट्स भी लेके जाते हैं। ऐसा तो होता नहीं कि या सिर्फ फ्लावर्स ही लेके जाएंगे या तो सिर्फ फ्रूट्स ही लेके जाएंगे, ऐसा नहीं होता। तो जो लोग दर्शन के लिए जाते हैं वो फ्लावर्स भी लेके जाते हैं और फ्रूट्स भी लेके जाते हैं। तो यहाँ पर और नहीं एंड आना चाहिए, क्योंकि दोनों लेकर जाते हैं हम, फ्लावर्स भी, थोड़े फ्लावर्स भी और थोड़े फ्रूट्स भी लेके जाते हैं। So once there was a guru communicating wisdom to people who came for his darshan with flowers and fruits. उन लोगों को विजडम दे रहे थे जो लोग उनके पास दर्शन के लिए आए थे फ्लावर्स और फ्रूट्स के साथ, है ना। सो यहाँ पर और आना चाहिए, विच मीन्स एंड आना चाहिए। तो और की जगह क्या आएगा, और की जगह आएगा एंड, क्योंकि जो पीपल हैं वो दोनों चीजें लाए थे, फ्लावर्स भी और फ्रूट्स भी, ये तो कॉमन है, है ना। So the people who came for his darshan with flowers and fruits, ठीक है। सो और की जगह आएगा and. One day all the offerings were in plenty comma he. यहाँ पर क्या एरर है, देखो one day all the offerings, all नहीं आएगा यहाँ पर, एज आएगा।
थोड़ा सेंटेंस को समझो। देखो, one day as the offerings, एक दिन, बिल्कुल एक दिन जैसे ही सारी ऑफरिंग्स, ठीक है, एज द ऑफरिंग्स। अब सारी ऑफरिंग्स की तो यहाँ पर हम बात नहीं कर सकते, तो ऑल तो आ ही नहीं सकता, ऑल द ऑफरिंग्स कैसे आएगा, ये तो कोई मीनिंग ही नहीं है। सो वन डे जैसे ही सारी offerings, as the offerings were in plenty, he called the disciple, ठीक है, तो फिर आगे रीड कर लेंगे। तो यहाँ पर मिस्टेक क्या है, यहाँ पर ऑल की जगह एज आना चाहिए, एज मतलब जैसे ही, one day as the offerings, one day जो ऑफरिंग्स थी, ठीक है, as we are talking about as, so all नहीं आ सकता, here should be as the offerings were in plenty, he called the disciple and asked him. So इस सेंटेंस में क्या प्रॉब्लम है, he called the disciple and asked him to, यहाँ पर द डिसिपल क्यों आ रहा है, यहाँ पर अ डिसिपल आना चाहिए। डिसिपल क्या होता है, डिसिपल होता है फॉलोअर, तो गुरु ने अपने फॉलोअर को बुलाया, तो फॉलोअर तो बहुत सारे होते हैं, कोई एक तो होता नहीं है। सो यहाँ पर द नहीं अ आना चाहिए, गुरु ने अपने किसी एक डिसिपल को बुलाया है ना, थोड़ा सेंटेंस को समझो। तो यहाँ पर द तो द हम जब यूज करते हैं जब हम किसी पर्टिकुलर चीज़ को मेंशन कर रहे हैं, जब एक पर्टिकुलर स्पेशल इंसान को मेंशन कर रहे हैं, तो डिसिपल तो बहुत सारे होते हैं, फॉलोअर्स भी बहुत सारे होते हैं। तो जो गुरु ने किसी अपने एक डिसिपल को बुलाया, तो यहाँ पर द की जगह अ आना चाहिए। ही कॉल्ड अ डिसिपल, उसने अपने एक डिसिपल को बुलाया है ना, इट्स करेक्ट। सो यहाँ पर द की जगह क्या आएगा, द की जगह आएगा अ। गुरु ने अपने एक डिसिपल को बुलाया and asked him to cut fruits and arrange for their distribution. ठीक है, ये सेंटेंस हो गया। अब अग, ये अगला सेंटेंस है, cut fruits and arrange for their distribution. अब यहाँ पर देयर क्यों आ रहा है, for their distribution of prasad, प्रसाद की डिस्ट्रीब्यूशन, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ी है यहाँ पर। तो डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन एक ऐसा नाउन है जिस पर हम एम्फेसाइज दे रहे हैं इस सेंटेंस में। देखो इस सेंटेंस में देखो, asked him to cut fruits and arrange for their distribution, तो ये नाउन है इस सेंटेंस में जिस पर हम स्पेशल एम्फेसाइज दे रहे हैं कि हमें प्रसाद को डिस्ट्रीब्यूट करना है। सो डिस्ट्रीब्यूशन ये एक नाउन है और इस पर हम एम्फेसाइज कर रहे हैं इस सेंटेंस में, इस पर हम जोर दे रहे हैं। तो जब हम किसी नाउन को एम्फेसाइज करते हैं तब हम डेफिनाइट आर्टिकल द का यूज करते हैं, है ना। जब आप आर्टिकल वाला चैप्टर अच्छे से पढ़ोगे तो आपको समझ आएगा कि द के क्या क्या यूजेस होते हैं, बहुत सारे यूजेस होते हैं। Then only you can answer this question. So यहाँ पर ये जो नाउन है इसका इस सेंटेंस में स्पेशल एम्फेसाइज है, इस पर हम स्पेशल फोकस कर रहे हैं कि हम जो फ्रूट्स हैं उनको अरेंज कर दिया, अब उसको उसकी डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। तो डिस्ट्रीब्यूशन ये जो वर्ब है इसको हम एक्शन वर्ड की तरह यूज कर रहे हैं सेंटेंस में, ये एक नाउन है जिस पर हम स्पेशल एम्फेसाइज दे रहे हैं। सो दैट्स वाई यहाँ पर देयर की जगह द आएगा। देयर क्या होता है, देयर का मतलब होता है उनका, यहाँ पर उनका तो कोई मतलब ही नहीं है, डिस्ट्रीब्यूशन तो एक नाउन है ना। सो दैट्स वाई यहाँ पर देयर की जगह क्या आएगा, देयर की जगह आएगा द।
Okay, cut fruits and arrange for the distribution of prasad, प्रसाद के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है। अ डिसिपल रिपोर्टेड, अब यहाँ पर इस सेंटेंस में देखो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रसाद, ये तो ठीक है, अ डिसिपल में कोई प्रॉब्लम है, अ डिसिपल क्यों है यहाँ पर, यहाँ पर अ डिसिपल नहीं आना चाहिए, यहाँ पर द डिसिपल आना चाहिए। द क्यों आना चाहिए, देखो यहाँ पर हमने अ डिसिपल इसलिए लगाया क्योंकि गुरु ने अपने एक किसी डिसिपल को बुला लिया, अब उस डिसिपल से उसने फ्रूट्स को कट करा, उन्हें अरेंज किया और उसी डिस्ट्री-, उसी डिसिपल से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया प्रसाद को। तो अब उसी डिसिपल की हम पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं। यहाँ पर तो गुरु ने किसी एक अपने डिसिपल को बुला लिया, अब उसी डिसिपल से, उसी फॉलोअर से उन्होंने प्रसाद को डिस्ट्रीब्यूट करवाया। तो अब हम उस पर्टिकुलर डिसिपल की बात करें जिन्होंने गुरु, अ, जिनको गुरु ने बुलाया है। तो यहाँ पर अ की जगह द आना चाहिए। तो आपको समझना पड़ेगा कि क्या कंटेक्स्ट है, कहाँ, क्या, किस सिचुएशन में हम अ का यूज़ करेंगे, कब द का यूज़ करेंगे। यहाँ पर गुरु ने अपने किसी भी एक डिसिपल को बुला लिया, अब उस डिसिपल से प्रसाद को डिस्ट्रीब्यूट कराया, तो हेयर द आएगा, यहाँ पर द आएगा, the disciple reported to guru, because अब हम उसी पर्टिकुलर डिसिपल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर अ की जगह क्या आएगा, यहाँ पर अ की जगह द आएगा, ठीक है। तो आपको ये सेंटेंस पढ़ के ही समझ आएगा कि कब हमें द लगाना है, कब अ लगाना है। जब आपके आर्टिकल्स अच्छे से क्लियर होंगे and when you will understand the situation of the sentence then only you can understand, ठीक है। तो यहाँ पर द आएगा, the disciple reported to a guru. अब यहाँ पर भी यही मिस्टेक है, अ गुरु नहीं द गुरु आना चाहिए, क्योंकि अब हम उस पर्टिकुलर गुरु की बात कर रहे हैं जो इस पूरे सेंटेंस में, जो इस पूरी स्टोरी में था, है ना। पहले तो once there was a guru, once पहले कोई एक गुरु था, उस गुरु ने ये किया, उस गुरु ने वो किया। Now we are talking about that particular guru, अब हम उस पर्टिकुलर गुरु की ही बात कर रहे हैं। तो लास्ट में जब हम बात कर रहे हैं रिपोर्टेड टू द गुरु, तो वही गुरु है जिसकी हम स्टार्टिंग से बात करते आ रहे हैं। तो यहाँ we are talking about that particular guru, तो यहाँ पर अ की जगह क्या आएगा, यहाँ पर अ की जगह द आएगा। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि कब हम अ यूज़ करते हैं, कब द यूज़ करते हैं। तो ये आर्टिकल्स वाला टॉपिक है, ठीक है, अ एंड द। तो आपको आर्टिकल्स वाला चैप्टर अच्छे से पढ़ना पड़ेगा अगर आप इनमें कंफ्यूज हो रहे हो। Okay, so this was the third question, you can note it down if you want. Okay, let's do one more question, एक और क्वेश्चन करते हैं। So the last question is same, वही हेडिंग है, एरर हमें फाइंड आउट करना, उसका करेक्ट हमें यहाँ पर उसके सामने लिख देना। Let's read it. Global warming increase the dash and dash, तो इसको रीड करते हैं। ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज द, तो ग्लोबल वार्मिंग क्या है? ग्लोबल वार्मिंग एक पर्टिकुलर चीज है, it is a particular issue. So ये सिंगुलर है, ग्लोबल वार्मिंग सिंगुलर है। अगर हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करें तो यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग के साथ इंक्रीज लिखा है, और इंक्रीज जब भी सिंगुलर वर्ब, जब भी सिंगुलर नाउन होता है तो उसके आगे जो वर्ब होती है उसके आगे हम ई एस, ई एस, एस या फिर ई एस तो लगाते हैं, ये हमने पढ़ा हुआ है अपनी ग्रामर के टॉपिक में, है ना। सो ग्लोबल वार्मिंग सिंगुलर है, तो इसके आगे जो इंक्रीज लगा है यहाँ पर इंक्रीज नहीं इंक्रीजेज होना चाहिए। ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज करती है क्या, the rate of rise in sea level, तो ये आगे देख लेंगे।
So global warming increase नहीं increases, because global warming singular है, इसलिए हम वर्ब, ये जो ये हमारी वर्ब है इंक्रीज, इसके आगे हम क्या लगाएँगे, एस या ई एस तो लगाएँगे ही जब हमारा नाउन सिंगुलर होता है। तो ग्लोबल वार्मिंग सिंगुलर है तो इंक्रीज के आगे हम एस लगा देंगे, इंक्रीजेस हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर यही एरर है, यहाँ पर इंक्रीज नहीं क्या आना चाहिए, इंक्रीजेस आना चाहिए, इंक्रीजेस, ठीक है, because global warming is singular, ये एक सिंगुलर नाउन है इसलिए हमने यहाँ पर इंक्रीजेस लगाया। Global warming increases the rate of rise on sea levels. Sea levels के ऊपर राइज होता है? नहीं, सी लेवल में राइज होता है, तो यहाँ पर ऑन नहीं इन आना चाहिए, है ना। सेंटेंस को जब आप पढ़ोगे, उसका मीनिंग समझोगे, उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके देखोगे, तब आपको मिस्टेक का पता चलेगा। So global warming increases the rate of rise, global warming increase करती है क्या, सी लेवल के रेट ऑफ राइज को, तो सी लेवल के रेट ऑफ राइज में इंक्रीज करती है, तो ऑन नहीं इन आना चाहिए। जो सी लेवल का रेट, जो राइज, जो रेट ऑफ लेवल है वो इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, तो सी लेवल में इंक्रीज हो रहा है, सो ऑन की जगह क्या आना चाहिए, इन आना चाहिए। So in place of on there should be in. Sea level में राइज होता है, सी लेवल के ऊपर कुछ राइज नहीं होता, ठीक है। सो सेंटेंस को समझो। So global warming increases the rate of rise in sea levels and have led to a dramatic increase. Have नहीं आएगा यहाँ पर, हैज आएगा, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग सिंगुलर है। हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करें, ग्लोबल वार्मिंग ने क्या किया है, रेट ऑफ राइज, जो सी लेवल का जो रेट ऑफ राइज है उसको इंक्रीज कर दिया है, और एक ड्रामेटिक इंक्रीज है कोस्टल फ्लडिंग रिस्क में। तो ग्लोबल वार्मिंग की ही बात हो रही है और ये सिंगुलर है, इसलिए जितनी भी वर्ब्स आएँगी वो भी सिंगुलर यूज होंगी। तो इंक्रीजेज, यहाँ पर इंक्रीजेज होगा क्योंकि ये सिंगुलर है, ग्लोबल वार्मिंग सिंगुलर है, और यहाँ पर हैव की जगह क्या आएगा, हैज आएगा, बिकॉज ग्लोबल वार्मिंग सिंगुलर है, है ना। सो, यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग ने क्या कर दिया है, has led to a dramatic increase in coastal flooding risk. So have की जगह क्या आएगा, हैज आएगा, because global warming is singular. Have की जगह हैज आएगा, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ सिंगुलर प्लूरल की ही बात थी। Has led to a dramatic increase in coastal flooding risk, much small. अब इस सेंटेंस की हम बात कर रहे हैं, यहाँ तक तो सब कुछ ठीक है, increase in coastal flooding risk, much small islands, islands like Maldives. तो यहाँ पर मच स्मॉल क्यों आया है, यहाँ पर मच नहीं आना चाहिए, मच की जगह क्या आना चाहिए, मैनी आना चाहिए। बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं जैसे मालदीव्स, है ना, इसी की बात हो रही है, much small islands like Maldives. तो यहाँ पर छोटे आइलैंड्स की बात हो रही है। और मच हम कब यूज़ करते हैं, मच हम अनकाउंटेबल चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन आइलैंड्स को तो काउंट किया जा सकता है, आइलैंड्स को तो काउंट किया जा सकता है, दे आर काउंटेबल। तो यहाँ पर मच की जगह मैनी का यूज़ होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं जैसे कि मालदीव्स, ठीक है। तो many small islands like Maldives, clear हुआ। तो मच की जगह क्या आएगा, मच की जगह आएगा मैनी, Many small islands like Maldives. तो ये सेंटेंस हो गया, यहाँ पर मच की जगह मेनी आएगा। Many small islands like Maldives face the risk to getting submerged in the near future. तो ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं जिनके ऊपर ये रिस्क है कि वो सी में सबमर्ज हो जाएंगे, क्योंकि सी लेवल राइज हो रहा है तो जो छोटे आइलैंड्स होते हैं वो डूब सकते हैं, है ना। ये मीनिंग है सेंटेंस का। तो अब सेंटेंस पढ़ो, many small islands like Maldives face the risk to getting submerged. अब वो रिस्क फेस कर रहे हैं पानी में सबमर्ज होने का, तो यहाँ पर टू नहीं ऑफ आना चाहिए। कैसे देखो, many small islands like Maldives face the risk of getting submerged, वो सबमर्ज होने का रिस्क फेस कर रहे हैं। सो का, here we will use of, submerge होने का रिस्क फेस कर रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे छोटे छोटे, छोटे छोटे आइलैंड्स हैं जो पानी में सबमर्ज होने का रिस्क फेस कर रहे हैं, तो टू नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, ऑफ आएगा, ठीक है। सेंटेंस को आप पढ़ के ही देख लो, many small islands like Maldives face the risk of getting submerged in the near future, ठीक है। सेंटेंस आप पढ़ के देखोगे तो आपको आइडिया आ ही जाएगा that what is the mistake, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन था, बहुत ईजी था। ग्रामर के आपके कंसेप्ट अच्छे से, अच्छे से क्लियर होने चाहिए, ठीक है। उन, उ, अगर उनके कंसेप्ट आपके अच्छे से क्लियर हैं तभी आप एरर को फाइंड आउट कर पाओगे, उसे सही कर पाओगे। एंड सेंटेंस की सिचुएशन को समझने की कोशिश करो कि बोला क्या जा रहा है और उस हिसाब से एरर आप फाइंड आउट करोगे और उसको ठीक करोगे। Okay, so this was your last question. So we have finished the topic of error correction of our English grammar. हमने इस कंसेप्ट को क्लियर कर लिया है, हमने क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके ही इस कंसेप्ट को समझा है। error correction को मास्टर करने के लिए आपके english grammar के जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं वो क्लियर होने चाहिए और उन सब के वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए ही हुए हैं। Okay, so friends, at the last मैं आपको बहुत बहुत थैंक्स बोलना चाहती हूँ क्योंकि आप सभी हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं and we are very very grateful for that. आप सभी हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, हम आपके लिए और अच्छे वीडियोस बनाते रहेंगे। So that's all for this video, thank you so much.